प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, इश, आदी, नाम, एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पालजी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के, पवित्र शास्त्रों के आधार पर तब गुर्देव ने कहा, कि वेटा, तो रोटी खाले, भूख लगिये तुझे, लेकिन मैं नहीं खाऊंगा, तू खाना खाले, उसने खाना खालिया, और कहा कि वो अपिस चार उस लड़की को कह दे कि अपना सारा समान उठा के, और इस नगर को आज ही त्याग दे, रात इस ने आटा दिया, उसी को कहूं कि तू लगर त्याग दे, इस ये बड़ी खबर उसके साथ के लिए, क्या होगी, पर साथ में गुर्देव का आदेश और साथ में यथारता, बताने के लिए चला गा, तब उसने कहा कि माई, गुरु जी बड़े परसन हुए ते रहते है अटा रुटी तो नहीं ख़या उन्होंने, मैंने तो खाली मेरे को आदेश दे दिया, और उन्होंने आदेश दिया है कि आप अपना समान लेकर कि यहांसे प्रस्थान कर जाओ, सारे बच्चों को, सारे अपने गदों को सब कुछ लेकर समान सबी जा, और जहा तू रात के 12 बजे के बाद ये नगर विनाश को पराप्त होगा ये मेरे गुरुदेव का स्राफ लगया इसको उसमें वो संत जन बग्दन जानते थे कि संत जो कर चाजते हैं वो कर सकते हैं उनके पास से दिया होती है वो कुमारी ने अपना सारा समान उठाया कब लादिकर चल पड़ी जहां स्याम हो गया वही रुखी गी रात्री के से में वो सारा का जब सारे अंदर सो रहे थे रात्री के से में एक दुब भूकम का जटका आया और सभी विनाश को पराप्त होगे एक भी री बचा और सुबह के लोगों को पता चला कि क्या हो गया वहां नगर मिनास हो गया सब ढूंड़े गए वहां कुछ सब की मर्तिव होगी उन लासों को जला जला फिर उनसे पूछा कि माई तू कौन है कहां से आई यहां कैसे बैठी है उन्होंने बताई भी मैं ऐसे ऐसे उसे नगर में रहा करती थी और वो सारी कानी बताई उस पर इतनी हमदर्दी होगी आसपास के नगर निवासियों की उसका वही मकान बना दिया उसको कई किल्य जमीन दे दी और वड़ा खुस होए और वहां फिर एक पूरा नगर बस गया तो नेकी ने ये कथा सुना ये अपने पोतर सेव को और कहा बेटा ये नगर विनास हो जाएगा अगर आज संत रोटी खा कर नहीं जाएंगी चूंकि ये परमात्मा है और इनका अनादर ये काल भी नहीं माफ करेगा इस नगरी को विनास कर देगा ये काल ही कर देगा क्योंकि ये परमात्मां के परमात्मा है अगर कोई राजा के साथ बदतमेजी कर दे तो उस अक्षितर के अधिकारी उनको बहुत सजा देते हैं ऐसा है समझना तो सम्मन शेव ने का मा फिर जरूर चोरी करने हो जाएंगे और हम नहीं खाएंगे संतों को खिला देंगे ये नगरी बच जागी अकांबिटा ऐसा ही है ये सोचकर सम्मन पिता और शेव पूत्र दोनों के दोनों रात्री के बारहे बज़े चोरी के लिए चले एक सेट की दुकान पहले कच्ची छोटी इंटों की और कच्ची होती थी दिवारे उसमें जाकर के सुराख बना लिया एक सेंद लाई इतना सुराख बनाया कि उसमें आसानी से अदमी लंबा लेट कर अंदर गुश जा और ऐसी वापस आ जा उसमें सम्मन ने कहा पूतर शेव तू बाहर बैठा रहा है मैं अंदर जाता हूं पूतर है और यदि मैं पकड़ा जाओं तो मैं उस आठे को बहुंद कर चद्र में बगाज फैंक दूंगा इसके अंदर से और तू उठा कर भाग जाना गुरुदेव को खाना खिला देना उनको बताना नहीं कि मैं पकड़ा गया हूं नहीं तो खाना नहीं खाएंगे और जल्दी खाना खिला करके सद्गुर को प्रस्थान करवा देना कहीं यां बेज दीना हो जानकी अब सेव कहता पोतर कहता अपने पिता से पिता जी मैं बच्चा हूं और यदि मैं पकड़ भी लिया गया मैं जाओंगा अंदर चोरी करने यदि मैं पकड़ा भी गा तो बच्चा जानका मुझे माफ भी कर देंगे और आपको माफ नहीं करेंगे यह फासी तक दुड़वा देंगे यह सेट बहुत पैसे वाला है और राजा तक इसकी पहुंच है सम्मन ने कहा बेटा अगर तो मर गया तो मैं इस जीवन का क्या जी कर करूंगा बेटा नहीं मैं मैं जाओंगा तक सेव ने का नहीं पिता जी यह मेरी मेरी प्रार्थना स्विकार को ऐसा कहते ही सेव ही उस शुड़ा के अंदर से पूतर सेव और चोरी करने खुश गया ने सम्मन ने कहा बेटा ज्यादा नहीं लाना कि वह तीन सेर आटा हम नहीं खाएंगे अंदर जाका है शेव ने ऐसा अंदाजा सा तीन सेर आटा लिया अपनी फटी पुरानी चदर में उसको बांधा और चलने की तैरी की तो एक तराजू के उपर तराजू का दूसरा प्लड़ा रखा हुआ था लोहे का जो ही अंदेरे में उस तराजू के पैर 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 टिक गया और चोर-चोर करके शेव निकनने लगाना उसको पकड़ दिया पैर से पकड़ दिया मजबूती थे इतने में शेव ने अपने वो चदर में बंधा हुआ आटा उस राक के अंदर से बाहर प्हेंग दिया और कहा पिता जी मेरे को बनिया ने पकड़ दिया और आप शेव को सीव भी कहते हैं सीव अब बरन शेव बुला जाता थाम सीव ही बोल रहे हैं सेव को थाम यान staff यानिवय से बांध दिया एक पिलर होता है लकड़ के होते थे उस थंब का थाम का पिलर का खंबय के बांध दिया रस्से था समन लेकर कि आटा घर पर पहुंचा नेक पूतर कहा है? तो सम्हन ने कहा कि उसको बणिये ने पकड़ दिया और थांसे बांध दिया अब नेकी ने सोचा कि लड़का पैचाना जाएगा लोग नगर के कहेंगे कि इनके गुरुजी जो आते हैं यह चौरी करवाने आते हैं ये पक्के चोर हैं ये चोर की माँ हैं इसलिए इनको सजा दो और कहीं हमारे गुरुदेव को कोई यहां पर हाथ ना उटा दे और इनकी बेज़ती ना कर दे और बच्चा पैचान में ना आवे ऐसा कोई तरीका ढूंडा नेकी ने अपने पती से कहा अपने पूतर की गर्दन काटने के लिए सम्मन से कहा नेकी ने की तलवार ले जा और पूतर की गर्दन काटने एक बार प्यार से बाहर गर्दन निकलवा लेना और फिर गर्दन काटने लेना और सिर को उठा के लियाना कोई पैचान ना सके में तेरे कान में बहुत जरूरी है पुतर सुबह तो ना जाने हम मिलेंगे ना मिलेंगे क्योंकि ये राजाओं के राज हैं ना जाने आपको फांसी सजा दे दे और या मुझे भी दे दे बेटा एक दो बात करनी है एक बार गरदन बार निकाल ले उधर सेउ के मन में यही आया के परमात्मा देख कोड का हानी बनी और मेरे पिता जी को सदवुदी दे दाता के मेरे गरदन काट ले मैं पैचान में ना हूँ नहीं तो गुर जी तो बेज़ती हो जाएगी ऐसा सोत रहा था इतने में संबन ने कहा के पूतर मुझे एक बार दो बात करनी है तेरे से सिर बाहर निकाल ले सेउ ने कहा बनिये से सेट से कहा के लाला जी बाहर मेरे अपिता ख़़िया है दो बात करनी है मुझे बात कर लेने तो सेट ने कहा के तू भाग जागा चो ओ रहें तो भगत बने फिरा करते थे अब पकड़े गई ना तुम्हारी कहते हैं हमारे गुरू जी बड़े शद्ध हैं हमारे गुरू जी ऐसे हैं आज देख ले पता लग गया था रियसलित का ये चोरी करवाने आते हैं अब देखना है तो नवाब के पास चामगा सुग है तुम्हारे गुरू जी को अब तुम को सब को एकठी सजा मिलेगी अब सेव कहन लगा है सेट जी कुछ भी कह ले तेरी सब सुनने पड़ेंगी मुझे पर एक दया कर दे मैं अपने पता जी से दो बात कर लो कर लो और बात कर लो अब सेट जी ने सोचा भी कोई बात नी कर देंदे बात ऐसे रसाठ हिला कर दिया सेव ने सिर बाहर निकाला और पिता जी क्योंकि बाप था हाथ आगे को नहीं आया गर्दन काटने के लिए तलवार कुला को लिया पीछे ने और चुप हो गया बोला नी तब सेव ने कहा पिता जी यदी तो मेरा बाप है आज मेरा एक वचन माल ले पिता जी मेरी गर्दन काट ले गुरुदेव की बेजती होगी ये कहरा कि कल बाप के पास चाऊंगा और तुमारे गुरुजी कठी सजा मिलवाऊंगा वह चोरी करवाने आए हैं पता जी मेरी गर्दन काट ते अगर तुमेरा बाप है आप मेरे पता जी हो तो आज पता लग जागा नहीं आप माय आपका वेटा नहीं आप मेरे बाप नहीं इतनी बच्चे के मुख से इतनी कड़कदार आवाद सुनक इतनी हिम्मत देखए तो उसकी हिम्मत बढ़ेगी एक दम जोर से करद लाई और लड़के की गर्दन काट दी और उठा के सीज को लाकर के वहां नेकी को दे दिया और नेकी नोशको ताक में धड़ दिया अपने पूतर के सिर को और अपने हाथ से एक ताक में बंद करके य यह जो कहीं डालके आएगा छुपाके अगेगा उसके निसान जा रहे होंगे गशित के उसके जहां से निसान बनते हुए गए Thank you世界 ले quarघा होगा वहां से सव को उठादा दढ़ को उठादा अव जो ही वापस AGा समन्स देखा तो लाला जी ने तो सेट ने वो बच्चा गुशीट को एक पजवे में डाल रहा जहां पर मठके मुठके बना करते हैं कुमार उस में उस वहां डालके आ गया और अपने घर को लीप डापकर ऐसा ऐसा कर दिया जैसे चोरी हुई निठी उसने सोचा कहीं ये कतल का मुक्तमा और ना लग जाते रहे समन जाकर अपने वेटे की लास को धड़ को उठाकर घर ले आया और एक कोठे में गहरे कोठे मंदर जाकर डालकर उपर कपड़े कपड़े डाल दिये और नेकी ने कहा कि रोना नहीं है समन से कहा लड़के की माने नेकी ने अपने पती से कि रोना नहीं है नहीं तो गुरुदेव खाना नहीं खाएंगे आटा बनाया रोटी बनाई और बखत से गुरुदेव से कहा भगवन खाना खाऊ आपने स्याम ने भी नहीं खाया था जानी जान प्रमात्मा आकर के बैठ के एक लाइन में गुर्देव का आसन लगा है बगतों का विछोना बचा है जैसा भी फटा पुराना था तीन नो एक पंक्ती में बैठे हैं आगे तीन कसोरों में तीन दौनों में मिट्टी के कटोरे होते हैं मिट्टी के मट्कों जैसे मिट्टी के ऐसे तीन दौनों में भोजन रख दिया कभीर साहब ने कहा इशो छे में करो वाई क्योंकि कभीर साहब और दो उनके सWork समन से वो रड़े की सोच कर कहा कभीर साहब ने कहा चे में कर दो इसको सारे भोजल को अभ नेकी और संन करवद होकर कहते है पर आप भोजल पाओ हम तो बाद में पाएंगे कविर साब ने का भी देखो आज तो प्यार के साथ इकठे ही खाएंगे एक ही बार खाएंगे आज वो बैठ चाओ अब उन्होंने पांच दोनों में कर दिया कविर साब ने का नहीं छे में कर दो अब बोले नहीं कि पता ना लग जा और पूछेंगे तो कहदेंगे बुचा क Papa की के खेल ने गया होगा अब छे दौनों में, षे कटोरों म मिटी के कटोरों में कसोरों में डाल करकर बोजन और तीन, पांचों वे राजमान होगे तब Kविर साब ने कहा क제 आजा बेटा से őँ आजा सेवु जी मिलो ये परसाद प्रेम और बेटा शिर कटते हैं चोरों के तुम तो संत हो इनके सभी अक्से में निमाक उनकी तिम रक्षा होती है बचाव होता इतना ही वचन किया था कभीर परमिश्वर ने उस ताक से वो सी सूटके और उस धड़ पर जुड़के और जीवित होके सेवु और पंगतम आका बैठिया है बोलो कभीर परमिश्वर की जै अब माता पिता हरान उसकी गर्दन से ऐसे कपड़ा हटा कर देखें उसके निसान भी कोई नहाँ ग्रीबदासी ने बताया कि सेवु धर पर सीस्त ड़ा और बैठा पंगतमा और नहीं गर्दन का यू ओ सेवु अकना ये मालिक मात पिता भी असमन जस्म होगे कि यू वही सेवु है कोई और है इसको तो निसान भी नहीं है अंदर जाकर देखा तो ना धड़ है ना सीस है और केवल वहाँ पर थोड़ा थोड़ा लहू पड़ा है खून पड़ा है तिन्नों चर्णों के दोनों कबीर पर विश्वर के चर्णों में गिर गए और कहा दाता अब काओगे ना अब कि ये दास आपके लिए गर्दन दे नहीं तब कबीर साहब ने आशिर वायत किया के वेटा तुम धनाडे हो गई कबीर साहब जले गई एक दिन सम्मन के मन में प्रेड़ना आई कि इस यहां के दो दिवार अंदर से मकान की एक बीच में दिवार थी इसको निकालकर और ये खुलह बना लेता हूं दिवार को ख पैसों से भरा वह पूरा उतुना बुड़ा माठ मिला चांदी के शिक के असरफी मोहर अर्थात कहने का भाव ये है कबीर परमेश्वर ने वहां वो दन दाविदिया पर्भु जो चावैसों कर दे और एक नंबर का सेट उसी जीवन में वो सम्मन हो गया लेकिन फिर भी ज पैसा होता तो इन पूतर नहीं काटना पड़ता वो तो उसी चकर में अपना जीवन वरत कर यानि वो जीवन ऐसे ही बिताया उसने लेकिन वो प्रुबानी परभू के नाम की खाले नहीं जाती अपने गुरदेव के नाम पर नेकी और सेव मा बेटा तो उसी जनम में पार ह लेकिन सम्मन ग्रस्ती अपना मुख्या होने के कारण अपने मन में ये कलपना बनाई रखा रहा आखिर सांस तक कि मैं जल्म किया मैंने अपना बेट टाफ काइटना पड़िया इतना मेरे पास धन होता तो मुझे ऐसा नहीं करना पड़ता ऐसे करते करते उसकी मरत्यू होगी नेक्स्ट जनम उसका एक नो सेरखा नाम का और नो सेरवा नगर का बाद सावन गया वह सम्मन अगले जनम में नो सेरवा नाम के एक सहर का और नो सेरखा नाम का एक बाद सावना बगवान ने उपछले कुरवानी के आधार पर कभीर परमेश्मन उसको बहुत दन दे दिया बहुत दोन दे दिया उसके पास इतना धन था उसे राजा के पास कि सत असी गंज असी गंज खजाने पीर के दिये खजाने गेर यह नहीं तोने खजाने असी गंज एक गंज में अर्बों का संपती होता है और उसकी एक निसान बनाकर और वहां पर नीचे दाब दिया जाता ऐसे असी गंजों के निसान दबे हुए थे और उपर जंडे लगे हुए थे शब को मालूम था के राजा के पास इसतना धन है लेकिन कंजोस इतना हो गया था के दो पैसे दान नहीं करता था और यह एक जीवका स्बसे बड़ा दुस्मन है यह माया फिर यहीं रह जाती है और यह खली हाओ चला जाता है बोष़ है कि कोई कमाई नहीं नहीं बनती कबीर पर मेशुर एक महतमा जिन्दा का रूप बना कर गए जिन्दा महतमा का रूप बना कर गए और कहा कि महातमा जी कुछ दान दो कुछ धर्म किया करो कुछ दान किया करो तब उसने कहा महातमा जी नौ सेर्खा ने कहा कि महातमा जी दान तो कर दू लेकिन मैं तो कंगाल राजा हूं मेरे पास पैसा ही बहुत कम है साहिब ने कहा कि ये देखो आपने ये कितने आपके पास तो सब खजाने दबे हुए हैं या उसी गंज आपकी ये दजा फरफा रही हैं आपके जंडे लगे हुए हैं । राजा ने कहा है कि ये तो मैंने कोईले दावर रखे, शर भरंब हो और रखा, दुनिया को ये बना रहे, कि मेरे पक्ष़ पैसा है लेकि दो कोईले हैं कबीर शाप ने का जैसी तेरी वृर्ती ऐसा ही ये कोले ही हो जाँगे बाटा तीरी यही नीता तो ऐसा क्या करके कबीर शाब चल पड़ए वो गई हूँगे आधा केलोमेटर राजा के मन में आया के साथू का वस्ण सफल होता है कहीं ऐसा ना हो यह बात भी गड़गी हो कोईले होगे हो उसी से में उसने खुदवा कर देखा तो सब कोईले होगे राजा पागल हो गया और भाग लिया आगे लो शैनिकों को लेकर कि महाराज के चर्णों में गिर जाओ रोक लो उसको अब शैनिक गई राजा गया चर्णो मैं गिर गया दाता अक्षमा कर दो अक्षमा कर दो कबिर साब ने कहा कि इन मैंसे 80% तू बाटे धर्म करे तो मैं इसको बक्ष तूनी तो तेरे गई अब उसने सोचा वे चल ठीक है मात्मा जी कह रहे है कुछ तो बचेंगे कभी साब ने का ठीक है वो करने जैसे आप कोगे कभी साब ने का कि पहरे उपदेश लो नाम लो फिर दान करना नाम दिया और फिर कहा इसका भंढारा कर दे बेटा तिरी जान का चाड़ हो जागा तो भी पागल है एक महत्मा के कहन तबरु जी के कहन ते इतना दान क्या करते हैं हाँ तो भर ली थी कर देता 20% बाकी रख लेता और फिर आच्छी सादी करवाता गोड़े लेता ठाट ठाट करता बता ये क्या किया मैंने उसके मनमा अंत में ये बर्मना रहेगी वो फिर मर और नाम के परभाव से और पिछले सम्मन के समय की हुई कुर्वानी के परभाव से उसका नेक्स्ट जनम फिर मनुश्का हो गया ऐसे सुब करमों के आधार पर ये प्रमात्मा मिलता रहता है उसके सुब करम बढ़वा देता है उसकी बजन बगदी करवा देता अबराहिम सुल्तान अधम उनका पूरा नाम था अब वो बहुत धनाड राजा था लेकिन कंजूस इतना था कि दान नहीं करता था और सरदा परभू की बगदी क्योंकि जनम जनमांत्र की बगदी करता हुआ आ रहा था आस्था परभू में बहुत थी संतों से मिलता था सं एक दिन अबराहिम सुल्तान अधम के साथ एक नकली संत न दोखा कर दिया वो नकली संत था राजा बहुत दनड़े था राजा ने एक अंगुठी बनवाई जिसमें लाखों रुपे का हीरे और पन्हे जड़ेवे थे आप उस ठग संत की दिरिश्टी राजा की अंगुठी पर होगी कि इसको कैसे इसे लूम राजा ज़्यादातर उसके पास संत के पास जाते थे और वो ठग संत ने ऐसी ही अंगुठी बनवाई एक सुना रहता है नकली नकली नगों की है और राजा से कहा कि आज नोका विहार करने चलते हैं और वो अंगुठी ऊसने चुपा कर अपने एक उस regard में पातर में रखिली लोटे और नोका विहार के लिए राजा और वह संत नकली संत साथ में एक नौका चलाने वाला नौका विहार कर रही है अब उस ठगने संत ने देखा कि राजा यह क्या अंगुठी कैसी हापकी उसने अग दिखाना मुझे कैसी है राजा ने एक लाक रुपे के नग वगडर लगें इस पे यह रिंग जो है तो उसने कहा राज दिखाना मुझे संत ने अब देखता रहा देखता रहा तो बहुत अच्छी वह जी वह जी वह राजा का थोड़ा सा ध्धाने दूरदर हूआ इतने में वह अंगुठी अपने वाली तो हाथ में ले ली और वह राजा वाली उस अपने कर्मिंद्लमा डाइल ली और राजा से कहा कि बहुत कीमती है ये लगता है जी एक लाख रुपे का सामान लगया इस पे ऐसे दिखा कर के दरिया में फैक दिया कि संतों के काम नहीं होते सोना चांदी हम तो राक होती है राजा बड़ा प्रबावित वाव एक कमाल की बात है तो संत के कमाल का चाला है ये तो देखता भी नहीं सोना चांदी की तरफ और ज्यादा स्वर्दा बड़गी वापस आगे एक दिन उस नकली गुरू की नकली चेले की बगड़गी उस गुरू के सेसकी उसकी आपस में कवा सुनी होगी और वो दोनों बगड़गी यहां कवीर साब कहते हैं गुरू लोबी सेसलाल सी दोनों खेल नहीं दाव और दोनों डूब बापड़े चड़ पत्थर की नाव अब उस नकली संत के सेस्ट ने जाकर के राजा अबराहिम सुल्तान अधम को बता दिया कि आपकी जो अंगुठी थी उस मेरे गुरुदेव ने दरिया मन ही डाला था उस ने आपके साथ दोखा किया है और उस ने एक नकली अंगुठी मेरे से बनवाई थी आप ही की अंगुठी को देख कर तो मेरे गुरुदेव ने आपकी औरिजिनल अंगुठी तो स्विम ले ली थी छुपा ली थी और अपनी नकली अंगुठी आपको दिखा करके दोखा देखा दरिया में डाली थी राजा को यकीन नहीं हो रहा है वो श्यस कहता है जी मैं आपको सच बताता हूँ और वो लो भी लालची बेखती है उसने आपकी अंगुठी को वहां दबा रखा है अपनी कुटिया में और कहो तो मैं आपको चलके दिखा सकता हूँ राजा को भी स्वास ने हो पाया कि ऐसा नहीं हो सकता है इनकी कोई वैसे कहास उनी होगी होगी और यह जोट वोटाची चैस ने का जी वो नकली अंगुठी मैंने एक ऐसे ऐसे सुनार से बनवाई थी उससे पता करवा लो तो उससे पता करवाया तो उसने बता जी हाँ नकली एक अंगुठी मैंने बनाई थी और उने कहा था कि राजा की अंगुठी के तुल बनाना है जिससे आपने बनवाई थी वो सुनार से जब राजा ने पूछा तो उसका विश्वास हुआ कि वाकि कोई कोई गुर्बड अवस्य है तब राजा उस सिस के साथ उस नकली संद के आसरम में अचानक पहुचा और सिस ने जाते ही बताया कि ये यहां दबा रखी है साथ में सैनिक सिपाई थे अंग रक्सक राजा के और जो ही जाकर वो स्थान खोद कर देखा तो वो अंगुटी वहां मिलगी राजा को बड़ा दुख हुआ कारे पाखन दी दुनिया को तुम ऐसी ठगता फिरता है उसी से में उसको कैद में डलवा दिया और चक की पीशने की सजा दे दी उसके बाद राजा का हरदे उठ गया दिल तूट गया इन नकली संतों से उनका विश्वा समाब्थ हो गया राजा ने सब जगे ये कहला दिया कि जो जो भी आसपास कोई संत मिला उसको पकड़ के मेरे पास ले आओ फिर भी प्रभू से डढ़ने वाले विक्ति होते थे राजा के मन में यही आया कि पहले मैं उनसे परसन करूँगा और मेरे परसन का उतर ढंक से नहीं देंगे तो उनको कैद में डाल दूँगा ऐसे ही कई सेकड़ों की संख्यामन संतों को कैद में डाल दिया राजा ने और यह सिलसला काफी समय से जारी रहा एक समय की बात है कि राजा के महल के पास में किसी गरीब वक्ती के यहां पर कोई भगत आत्मा संत आत्मा सत्सं करे थे राद्री के समय राजा की आँखें निद्रा भंग होगी आँखें खुली उपर छट पर टहलने लगा और उपर से फिर परभु की चर्चा का एक विसेस आनंद उसको आने लगा शिपाईयों से कहा अपने नौकरों से कहा कि यहां कुरसी डाल जाओ और तुम नीचे जाओ राजा ने रात्री में सत्संग सुना है वो पिछली जो कसक थी वा परभु की भगती का जो संसकार दबा दबा हुआ था वो फिर उनके सत्संग की प्रेरिणा से फिर वो एकदम जाग उठा राजा को बहुत अच्छा लगा और एकदम परभु की तडफ उठी राजा को लगा कि ये संत कुछ अच्छे लग रहे हैं इन से परभु की चर्चा करूँगा अपने सिपाईयों को भेजा कि जो ये सत्संग कर रहे हैं सभी उस संतों को भगतों को कहो कि राजा ने आपको आमंत्रित किया है राजा का संदेशा पाकर के सभी संतों भगत जो सत्संग कर रहे थे आए हुए थे राजा के उनसके दरवार में उपस्तित हो गए राजा ने पूछा कि रातरी में आप बहुत अच्छी सत्संग कथा सुना रहे थे अल्लह के बारे में खुदा की बारे में आपने पर्भू पा लिया और ये थी तुमने पा लिया है तो मुझे भी दिखाओ वो कैसा है अल्ला अब सब असमन जस्मा पड़ गए कि राजा का तो बहुत सक्त नियम है ये तो उतर नहीं मिला तो अंदर डाल देगा ये हमें आमारे को एक समझदार सा संथ खड़ा हुआ उसने कहा कि राजा ऐसे बात है कि एक थोड़ा सा दूद मंगाओ राजा ने दूद मंगवा दिया गिलास में चिन्ली डालके यानि बूरा डालके और वो संथ उस गिलास में ऐसे उंगली डाल रहा है और देख रहा है और कह रहा है राजा तुम्हारे दूद में घी नहीं है कहते हैं दूद में घी होता है राजा पहले तो हसा कहने लगा नादान राजा ने कहा रे नादान तुझे यही नहीं मालम के दूद से घी कैसे बनता है तू काहे का भगवान को ढूंडेगा काहे का तुने भगवान पा रखा होगा और बताया कि दूद को पहले गरम किया जाता है गरम करके उसको ठंडा किया जाता है और फिर उसमें कुछ खटा डाला जाता है लसी या दही थोड़ी सी और फिर वो दही बनता है दही बनने के बाद उसको रिड़ का जाता है बिलोया जाता है उसका मन्थन किया जाता है और फिर वो घी निकलता है मक्षन और फिर उसको गरम करके निथारा जाता है उसको ताया जाता है और फिर सुद्ध घी बन जाता है समझा ऐसे बनता है दूद से गी तब उस संत ने कहा कि वगवन ए राजन जैसे दोद से घी निकालने का एक विशेश तरीका होता है विधी होती है ऐसे ही परभू पाने का भी एक विधी और तरीका है हम संत बतावें कोई संत मिला है पूरा वो बतावें और तो आप करोगे तो वो वस्तु बनेगी जैसे दूद से घी बन गया दूद में से घी निकल गया राजा ने इस बात का बड़ा मैसूस हुआ कि ये तो बस चापलूस लोग होते हैं और जवाब देना खूब जानते हैं राजा ने कहा कि इसको अंदर डाल दो इन सबी को कैद में डाल दो ऐसे लगबग कहते हैं तीन सो शाड़े तीन सो उन संतों को कैद में डाल दिया भगतात्माओं को सबी भगतात्मा राजा की कैद में रो रहे हैं याद कर रहे हैं पर भूत तेरे मारग में दुख ही दुखा रहे हैं ये दाता ये कौन से करम की सजा हमें मिली उसमें पुर्ण प्रमात्मा कबीर साहिब सत्लोक से आके राजा के महल के उपर एक रहबारी का रूप बनाके जैसे उंटों वाले होते हैं वो ऐसा रूप बनाके बड़ी सी पगडी डवल दोती सी ऐसे और राजा के रिजिडेंशल पालेश रहने के मकान का रियाशी मकान के उपर और सुबर सुबर ऐसे ठोक मारे हैं एक लठी की हाथ में लठ ले रखा और ऐसे ठोक जोर जोर से मारे हैं राजा ने कहा कि ये कौन उपर सोर कर रहा है किस चीज की आवाज है सिपाहियों पता करो उपर जाके सैनिकों ने देखा तो वहाँ पर एक व्यक्ती वहाँ डंडा मार रहा था लाठी से खुड़का आवाज कर रहा था उसको पकड़के नीचे ले आए और कहा राजन ये था उपर राजा ने पूछा कि आप क्या कर रहे थे उपर कौन हो आप कबीर परमिश्वर ने उस उटों वाले के भेश में के रूप में विक्ती रूप में खड़े थे कहा कि बादसा सलामत मेरा एक उट गुम हो गया मैं उटों वाला हूं कारवान हूं और अपने उट की तलास में आया था सोचा साइद आपकी छट पर मेरा उट ना बैठा हो पहले तो राजा हसा और कहा रे नादाल उट कभी छट पर हो सकता है उट तो कहीं जंगल में होगा वहां डोल ना था बुद्दू कहीं का तब कभीर साइब ने कहा कि जिस परकार छट पर उट नहीं हो सकता महल की छट पर उट कभी नहीं हो सकता कभी नहीं चड़ सकता अती असंभो Quite impossible ऐसे ही जैसे आप पर्भू की तलास कर रहे हो इन बकवादों से संतों को भगतों की आत्मा दुखा रहे हो ऐसे आपको कभी परमिश्वर नहीं मिल सकता ऐसा कहकर के अंतर ध्यान हो गई राजा को चक्कर आ गया कि ये कोई फरिस्ता था कोई अल्हा का भेजा हुआ पैगंबर था मैंने जुलम कर दिया मेरे से गलती होगी बेहुंस हो गया राजा और फिर मंत्री एकत्रित हुए रानिया आगी बैद बुलाए जनतर मंतर करने वाले ओज़ा बुलाए राजा होश में आया जन्तर मंतर करने वालों ने एक तावीज बांद दिया राजा के बाजू में और कहा कि अब कभी नहीं ऐसा होगा ये कोई प्रेत आत्मा की फटकार थी राजा तो होश में आ गया उधर से कभीर साहिब उसी दिन उसी समय कुछ समय कुपरांथ उस कैद में पहुंचे उस कारागार में पहुंचे जहां पर उन भगत आत्माओं को पीडित किया जा रहा था उनसे चक्की चलवाई जा रही थी कभीर साहब ने जाकर कहा सैनिकों से जेल में के रखसकों से कहा कि मेरी भी सजा तुम्हारी राजाने कर दी और मैं भी सजा पूगने के लिए आपकी कैद में आया हूँ वो सैनिक कहने लगे तैं बड़ा सरीफ आदमी भी आप ही आ रहा है जी मेरी सजा कर दी राजाने और मैं आ गया कहा कि ठीक है सैनिकों ने कहा कि ये चक्की है अर्तों भी पीश बैठके आटा पीशो कभीर साब ने कहा भी देखो एक काम करेंगे हम चाहे तो आटा पिशवाओ हमारे से चक्की चलवा लो और चाहे इसमें कनक डलवा लो एक काम करेंगे हैं हम आटा पीश चक्की पीसेंगे तो आप सैनिक इस में वो कनक डालोगे दोनों काम हम नहीं करेंगे अब सैनिकों ने सोचा शिपाईयों ने कि यह तब डाव गर्वाद इसको करते हैं ठीक कहने लगा शिपाईयों कहा कि ठीक है तुम चक्की पीशो और हम कनक डालेंगे। शिपाईयों ने सोचा कि पहले अच्छी अच्छी कनक डालेंगे जादा जादा है और जब इन से चक्की नहीं चलेगी तो लट लगाएंगे ज़िका डंडे हम चक्कियों में कनक डालने के लिए तयार हो जाओ। कभिर साहिब ने अपनी चक्की जो उनके सामने थी, उस चक्की का एक डंडा होता था, किल्ला बोलने उसको, उसको ऐसे पकड़ के चलाया करते थे हाथ से, वो एक खुटी सी होती है, एक डंडा सा होता है, पत्थर के पा किल्य का उस डंड़े का जो चक्की का डंडा जिसको पकड़कर गुमाया करते हैं। उसके अपनी एक सोटी लगा दी डंडी। उस डंडी से ऐसे का के चल चक्की सारी चक्क्या चलो। अपने आप वो चक्क्यां गूमने लगी। अपने आप ऐसे खोका तूठिया। और सैनिक देख रहे हैं कि ये क्या हुआ चक्की आपी चल रही है कभीर साहब ने कहा उन सैन जितने भी संत भगतात्मा कैद में थे कि तुम आखे बंद करो जो ही सभी ने आखे बंद किया फिर आवाज आई कि आखे खोलो आखे जब खोली तो सभी के सभी महात्मा भगतात्मा जंगल के अंदर खड़े हैं और कभीर साहब ने कहा कि यहां से भाग जाओ इस नादान के राज्ज में फिर मताना सभी के सभी भाग गे कोई चपल छोड़ का कोई भाग गया कभीर साहिब वहां से अंतर ज्यान हुए कुछ दिनों के बाद कभीर साहिब एक आतिथी का रूप बनाक अर्थात एक यात्री का रूप बनाक है रस्ते चलते आतिथी का रूप बनाक है और राजा के महल में पहुँच गए राजा से के महल में पहुँच गए और शिर पे एक पोर्टली सी रखी हुई और जैसे दिहाती सा वेक्ती भोला भाला हो ऐसा सरूप बना के राजा के महल के रहने के यानि रेजिडेंशियल पलेस के अंदर पहुँच गए जहां राजा स्वेम विराजमान था और आगे पहरे दार भी थे लेकिन उन पहरे दारों को कबीर परमिश्वर दिखाई ने दिये राजा ने पूछा भी तो कौन है या कैसे आ गया कबीर साब ने कहा कि मैं ऐसे किसी सहर में जाना था गाउं में और मुझे देर हो गई है श्याम का समय हो गया है वह हमें पहुँच नहीं सकता तो मैंने सोचा किस सहर में आज रातरी बिताऊं और सुबह जाओं तो मैं यहां आपकी इस धर्म साला में आपकी इस सराइक अंदर रात रुगना है एक कमरा बता दे और उसका किराया बता दे धर्म साला वाले राजा से कबीर परमेश्वर एक भोला भाला सा रूप बना कर कह रहे हैं कि इस तेरी धर्मसाला में तेरी सराय में इस होट रेस्टोरेंट में एक कमरा दे दे मुझे और उसका रात्री का किराया बता दे क्या लेगा राजा पहले तो हसा उसके बोलेपन पर कबीर साइब के बोलेपन पर राजा ने सोचा ये नादान है बोलेपन में आ गया कहने लगा नादान ये कोई सराय थोड़ी है ये तो राजा का राजमेहल है दिखाई नहीं देता तुझे तो कबिर साहब ने कहा कि आप से पहले इस राज महल में कौन रहते थे अब राजा ने कहा कि मेरे पूर्वज रहा करते थे और वो कहां गए तेरे पूर्वज कहां गए वो तो कबिर साहब ने पूछा राजा अबराहिम सुल्तान अधम ने उतर दिया वो तो अल्हा खुदा को ब्यारे हुए आप कितने दिन रहोगे राजन इस महल में अब जब अपनी मरत्यू का नंबर आता तो बह बहुत लगता है राजा ने कहा कि जाना तो हमने भी पड़ेगा जाना तो हमें भी है एक दिन तो कभीर साहब ने कहा कि नादान पड़ पिड़ी चलेगी ऐसे ही बेटा तू चला जाओगा इसलिए मैं इसको धरम साला सराइ बता रहा हूँ वह तरे बाप दादा पड़ पिड़ी वह भी रहे सरा में गिदी सराइ के इंदरो नादान इसी में रहे ऐसे मैंने ये मेल सराबताई ऐसे ही तू चल जाई इसलिए मैंने ये मेलों को सराबताई इतना कहकर और कहा के तो दो परभू को भूल गया नादान इस दो दिन के राज और पाट में चौरा सी में जाएगा और गधे की जूनी पाएगा ऐसा कहकर के कबीर परमिश्वर अंतर ध्यान हुए है अब राजा को फिर चक्कर आ गए वी नमर आत्मा होते हैं पर पर्भू के बगत बेसक राजा बन जाए उनमें दिल बहुत कम होता है वी नमर होता है इतने में बेहुंस होगे फिर होश मुल आए ओजा आए वैद आए सारे काम के अब ओजाना यानि दूसरे ने ताविज दूसरी बाजू का बाहन दिया एक कर तो पहले बन्दा हुआ था दूसरी का ताविज और बाहन दिया कि अब इसको कोई दुक्त नहीं कुछ दिनों के बाद कबीर साहिब एक बहसे को लेकर बहसे को और कबीर साहिब एक बहसे को लेकर राजा के राज दर्वार में पहुंच गए जहां पर वो बैठ कर नयाए करते हैं या अपना दर्वार लगाते हैं सैनी मंत्रियों से सल्हा मसोरा करते हैं तो वहां पहुंच गए और राजा बोला भी तू कैसे बैसे समेथ कैसे आ गया कबीर साहब ने कहा कि आपके परशनों का उतर देने के लिए आया हूँ कबिर साहब ने कहा राजा ने कहा कि क्या बोलो उतर दो कबिर साहब ने कहा कि आपने पूछा है कोई मेरे परसन का उतर दे कि भगवान कैसा है अल्ला कैसा होता है उसको दिखा दे तो मैं मान जाओं आखा मेरा ऐसा ही परसन है आप बताओ और दिखाओ कب실 साहिब न उस भैसे की कमर पर ऐसे थब थबा दिया और कहा कि बैसाराम बताइब इसको अल्छा कैसा होता है तब भैसा बोला कि राजा ये परमेश्वर खड़ा है और जो कुरान शरीफ में कबीर, अल्छा कबीर, अल्ला हु अकबर, अल्ला हु कबीर वो कबीर परमेश्वर जिसने छे दिन में शिरिष्टी रची और साथ में दन तकत पर विस्राम किया ये वो परमात्मा है इतना कहकर के अंतर द्यान हो गए राजा फिर बेहुस हो गया फिर बोला जुनतर मंतर करने वाले उसके बाद क्या होता है राजा बहुत मायूस रहने लगा कि ये क्या जीवन है और परभू अल्हा की प्राप्ती नहीं हुई तो ये राज पाठ दो दिन का ऐसा सोचते सोचते फिर काफी समय बीद गया एक राजा क्या करता था दिन के समय दो पहर में एक दो घंटा अपने नो लखा बाग में विश्राम किया करता था उस बाग में एक उनकी बहुत सुन्दर पलंग लगा हुआ था उस पलंग की रो जाना कपड़ों को जाड़के दुबारा नई चद्दरादी बिच्छाना और उसके आसपास फुलों के गुलदस्ते उस बाग से तोड़के सुकदिन्द फुलों के गुलदस्ते लगाना वहां बांदियों का सेविकाउं का एक जूटी लगा हुआ था उनकी वारी लगी हुई थी परती दिन राजा के काफी रानिया थी सोला हजार रानी बताते हैं राजा के इतना एस्वरीयवान और बदमासी पे लगा हुआ था اور बांदियों की ड्रेस अलग से होती थी और राजा के उस बाग में जाके उनकी बहुत सुन्दर सेज बनाई पलंग के उपर खुब अच्छी सजा उठकी और फिर उसके चारण तरफ गुलदस्ते लगाए और स्वेम उस चारपाई के उपर उस पलंग के उपर लेट के सो गए उस दासी यानि नोकरानी के रूप में राजा जब सौने के लिए विसराम के लिए आया तो उसने देख्या कि बांदी और मेरी सेज पर इसकी इतनी हिमत बढ़गी दिमाग खराब हो गया इसका राजा ने आव देख्या ना ताव देख्या एक कोडा उठाया कोडा और कबीर परमेश्वर के कमर पर बांदी समझ के तीन मारे ऐसे जोर जोरत हैं कबिर साहिब उठे एक बार तो रोए बहना सक्या रोने का और फिर हांस के लोट पोट हो गए उस्टे उस्टे अब राजा ने सोचा कि यह बांदी हस रही है एक कोडे में घोड़ा भी गिर जावे इतने जोर से कोडे तीन लगाए असने का तो तात परिये ही नहीं कोई सवाल ही पैदा नहीं होता यह हस क्यों रही है कैसे हसी राजा ने बांदी का कबीर परमेश्वर का हाथ पकड़ा और कहा कि बांदी तू हस क्यों रही है कबीर परमेश्वर ने कहा कि राजन मैं इस तेरी गंदी से जबए एक घड़ी सोई थी एक घड़ी अर्थात बाईस मिनट मैं इस तेरी घड़ी पर सोई थी और इसका मुझे ये परतिफल मिला कि तीन कोरिडे की सजा मिली मैं यू हास रही हूँ कि तेरे साथ क्या बनेगी बच्चु जो तू रोज सोई इस पर है जिस पर दो घड़ी सोने की इतनी भेंकर सजा कि तीन कोरिडे मुझे लगे और मैं नू हसूँ बेटा तेरे साथ क्या बनेगी तू रोज सोई तेरा बकल उतरेगा ये दो दिन का राज और पाट तू अंधा हो गया पर भू भूल गया अल्ला को बूल चुका है इतना कहकर बंदी अंतरद्यान होगी ये कभी परमिश्वर एद्रश हुए अब राजा बेहोंस हो गया दो घंटे में होंस माया बिल्कुल मायूस हो गया और ये राज पाट जैर दिखाई दे वाए ना काम काज को दिल करे है हर्द मायूस से वना हुआ बेठा रहे राणियों ने सोचा कि ये तो काम से जाएगा और वो सका है कहीं राज न त्याग दे इसको तो कोई ऐसा जटका लग रहा है राणियों ने मंतरियों से कहा कि आप राजा को एक हफते के लिए कहीं ले जाओ पिकनुक पर वहां बाहर सिकार खेलने ले जाओ सभी दो-चार मंतरी और साथ मैं सैनिक और राजा राजा से प्राटना की कि आप बाहर गुमने चलते हैं राजन आप हमेशा यहां पर मायूस से रहते हो और आपका वहां दिल ठीक हो जाएगा राजा ने सभी करती दे दी बाहर चले गए एक हफ़ता के लिए वहां जाकर के पड़ाव लगा दिया सारे काम हो गए सुबह सिकार के लिए चले दोपैर हो गई बाहरे एक बच गया लेकिन कोई ही भी सिकार हाथ ने लगा इतने में एक मिर्ग एक हिरन आया राजा ने कहा कि ये मिर्ग ये हिरन नहीं जाना चाहिए किसी किसी भी किमत पर ये जिए जिसके पास से चला गया तो उसकी खहर नहीं है एसा उन्हों ने राजा ने आदेश दिया किरपा परभू कबीर साहिब की वो जो हिरन था वो राजा के घोड़े के नीचे से निकल गए और बाग लिया अब राजा सरमिंदा हो गया कि अब किसको कहूं स्वेम ही उसके पीछे घोड़ा लगा तोड़ा दिया अंदा धूंद और निकल गया को पंदरा सोड़ा किलोमेटर की दूरी पर जंगल में गहर ये जंगल में इतने में वो मिर्ग एक जाड़ी की ओट पाकर के एदरश हो गया दिखाई निदिया राजा ने खूब देख लिया उदर से राजा को और घोड़े को बहुत प्यास लगाई इतनी प्यास लगाई कि दस मिंट ये दी जल नहीं प्राप्त हुआ है तो दोनों मिर जाऊए घोड़ा भी और राजा भी राजा ने याद किया या अल्हा अल्हा अक्बर आज जान बक्षो पर वर्दिगार हे मालिक पानी कही नजर नहीं आ रहा है ऐसा सोचता हुआ राजा वापिस चला आधा किलोमेटर चलते ही क्या देखता है कि एक भूँ सुन्दर बगीचा उसके बीच में सुन्दर सरोर और फलों से लदपद वरक्ष और एक जिन्दा मातमा रूप में एक साथू मुसल्मान साथू बैठे हैं और जहुफडी डाल रखी है और साथ में तीन कुट्टों को लिया हुआ है बहुत सुन्दर कुटे और एक कुट्टा बांधने की तीनों कुट्टों को बांध रखा है बेलता है चैन तर लोहे की चैन तर एक वो खालिट वहीं पर रखी हुई है राजा ने पानी पिया कुवा भी बना हुआ था राजा ने कुवे से पानी पिया गोड़े को तालाब में पानी पिलाया वरक्स से घोड़े को बहांद कर राजा ने सोचा ये साधू बहुत सुंदर कुटे लिये हुए है ये इतने कुटों का क्या करेगा क्यों न इससे दो कुटे ले लेता हूँ ये सोचकर के कबीर परमिश्वर के पास जिन्दा महत्मा मक के रूप में जो बैठे थे उनके पास आकर सलाम वालेकम किया और कबीर साहब ने परती उतर दिया तब राजा ने पूछा हे मात्मा जी ये तीन कुटों का तू क्या करेगा इन मेंसे दो मुझे दे दे कबीर साहब ने कहा जिन्दा के रूप में के कहा कि ये कुटे भाया ऐसे देने के नहीं है ये कोई ऐसे वैसे कुटे नहीं ये राजा थे पहले अक राजा थे हकां जी अब कबीर साहब ने क्या किया कि उनके सामने बड़े सुन्दर पदारत रखे वे खाने के लिए हलुआ भी, खीर भी रोटियों के उपर रखी हुई है और सब के सामने रखे है लेकि उनको खाने नहीं दे रही है खुटों को कबीर साहब ने कहा कि ये तीनों के तीनों पहले इस बलक बुखारा सहर है ना जो ये इसके राजा थे ये और जो अब ये जो है अब जो वरतमान में बैठा है ना गद्वी पर वो राजा इस बलक बुखारिक बादशा का राजा है ये उसका पिता है, ये उसका दादा है ये उसका पड़ दादा है और इसलिए भाई, ये नो देन के को ना और बताओं ये जो खाली कुटे बांदने की बांदने की बेल रखी है ना ये पताओं क्यों रखा है अब जो वो राजा है उसकी जब मर्टू होगी अब वो तो खोब मस्ती में गूम रहा है, वो भगवान नहीं बज़ रहा अब बादा है ये देखो, हलोए रखे हैं, खीर रखी है इनका दिल करता रखुते आईसे खाना चाते हैं कभीर साब उनका ऐसे बेल मार देते हैं वो रोते हैं और दूर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कमबक्तों जब भगवान भजा नहीं ये हलोए खा क्खा का मौजमारी दिन खो दिये वो वक्त समाप्त कर दिया मानुस चिर्म का तुमने सोचा था तुम सदा राजा रहोगे ये सोच के ऐसे कह के उनका फिर संगल मारने लगे अब इतना लिला देख अबराहिम सुल्तान एक दम उस जिन्दा महात्मा के चलनों में गिर गया पैर पकड़ के खूब रोता है खूब रोता है कि ये वही होना हो ये वही परमेश्वर है जो मुझे रह रह कर चेताओं नहीं दे रहे है मुझे चेता रहे है मैं अंधा मान नहीं राएन की बातों को एक गंटा तक रोता रहा एक गंटे के बात जब ओपर देखा और प्रार्थना की परवर्दिगार मुझे अक्ष्मा करदो देखा तो वहापर नय तो जिन्दा महात्मा और नहीं वो गुत्टे और नहीं वो बगीचा और नहीं वो जल्ड ना सरवर कुछ भी नहीं है तब अब देखा कि पानी पी रखा और गोड़े के पैर गिले ये कैसे माने कि इस वापन है या छूट थी या मेरा कोई भरम था इतना मायूस हो गया कि ये तो बात विगड़ी वहां से चल पड़ा गोड़े परसवार होके और जाके अपने सैनिकों से और मंत्रियों से बोला नहीं इतना मायूस हो गया ऐसे ही सारा किया कि आजो उठाओ सारे समान को दस मिन्ट में सब सैनिकों ने अपना समान लाद कै और राजा के साथ परस्तान कर गया जब स्याम को वापिस आये तो रानियों ने पूछा कि क्या बात हो गई इतना सिगर कैसे आगे मंतरियो आपने तो एक हफ़ता में आना था तो मंतरियों ने बताया कि ना जाने इनके साथ क्या हुआ अकेले एक हीरन मरक के साथ दूर चले गए हमारे से बहुत दूर चले गए और वापिस आये तो इनकी सती थी ऐसी बिगड़ी हुई थी कि ये तो बोले भी नहीं और हमारे को कहा इसारा क्या काओ राजा अपने कमरे में जाका बैठिया अब रानी अंदर गई जो बड़ी रानी होती है साथ में मंत्री बुला लिए दो चार सैनिक समझदार से वो भी आगे राजा से रानी हो ने प्रारतना की कि राजा आप ऐसे ही सोत रहे होते हूं ये तो ऐसे ही दीखते रहते हैं आप कहते हो मुझे ऐसा दिखा मुझे ऐसा दिखा ये कोई सत्य थोड़ी होती है और आप मनुष होकर राजा होकर घबराते हो हमें तो कुछ नहीं दीखता है अब राजा कहने लगा कि कोई बात नहीं तुम्हें नहीं दीखता होगा पर मुझे जो दीख रहा है अब मुझे दीखने लगा है मुझे मैंने जो देखना चाहिए था इतने में एक कुता आता है कुता डॉग उसके सिर में कीडे पड़े हुए जखम गयरा हो रहा और उसमें जीव चल रहे हैं ऐसे खा रहे हैं नौच रहे हैं उसको आके उस कुते ने और अबराहिम सुल्तान अद्म के सामने खड़ा हो करके ये सब्द कहे कि अबराहिम मैं उस फला नगरी का राजा था रियास्त का और मैंने जो जुल्म किये भाई मुझे ग्यान नहीं हुआ कि प्रवु की भगती बहुत जरूरी होती है और मेरी मर्तो उस अमुक राजा के साथ युद में हुई थी इस बात का ग्यान अबराहिम को था कि उस नगरी के राजा की मर्तो किसी उस राजा अमुक राजा के साथ यानि कोई राजा था उसके साथ मर्तो लड़ाई में हुई थी तो कुटे के कुटा बोल रहा है कि अबराहिम तरसु आउसर है अपने जान बचा ले ये दो दन का राज है और फिर ऐसी दुरुगती होगी डुंडानी मिलेगा ये जीवन अनमौल हवाई तेरे उपर रेम है परभू का आपके साथ वो रह रहे कर चलता है को विशेस उन्हे तेरा जो परभू तेरे लिए इतनी कोशिस कर रहा है तु सो रहा है नाजान इतना कहकर कि वो कुटा तुरं तु वापस भाग गया अब अब अबराहिम ने कहा कि देखो तुम कह रहे थे ना जूट होल रहा हूँ अब जाओ सारे बाहर निकल जाओ कमरे से सभी को बाहर कर दिया अंदर से संकल लगा ली रात के समय काला मू कर लिया अपना कालस लगाई और केवल एक साल साल होता है ऐसे बांज लिया कोई कपड़ा नी लिया और रात ने बाहर से कमद डालकर बैक साइड से रसा डालकर उसे उतरकर और खेसक गया लगवग 10-15 किलोमेटर बीच किलोमेटर रात तो रात ने सफर कर दिया पैरों में केवल जूती थी और कुछ नहीं साथ रखा था और वो दोनों जूते इतने किमटी थे के एक जूते की किमत सवाल लाक रुपे अर्थात इतने हीरे और पन्ने जवारात जड़े हुए थी राजा को जब सुरिय उदा हुदे हुआ तो राजा को भूख लगी क्योंकि पैदल कभी चला नहीं था छे काजूर किसमस के अलवे खाया करता था बहुत जोर की भूख लगी सामने कबीर परमेश्वर ने एक बेर बेरी का बाग का बगीचा बनाया अपनी लीलात है और स्विम ही मालन बनके बेर बेचने वाली बन गई और वह सुंदर मोटे मोटे बेर रेक्टोक्रे में रखे वे राजा ने कहा मालन बेर दे दे और इसकी किमत बता दे बालन ने कहा कि एक आने का पहले एक आना होता था और 16 आने का एक रुपया होता था चांदी का अब उस चांदी के रुपय की लगभग 90 और 100 रुपय कीमत है एक आना देख लिना कितना होगा 16 लगभग 6 रुपय का समझो एक आना 6 रुपय का 6-7 रुपे का एक आना समझो उस आने की किमत आज की 6 रुपे समझो तो मालन ने कहा कि एक आने के सेर अर्थात किलो लगभग किलो एक किलो बेर मिलेंगे राजा ने कहा कि मालन मेरे पास आना नहीं है मेरे पास ये जूती है एक जूती की किमत सुआ लाक रुपे है और मैं यही दे दूँगा मैं बहुत भूखा मर रहा हूं मुझे एक सेर बेर दे दे इस पूरी जूती के बदले में दे दे मालन ने का ठीक है चाहिए आना दे और चाहिए जूता दे बेर तभी मिलेगा मालन ने ऐसा कहा करके सेर बेर तोलने लगी तोल करके कहा ले डला अब अबराहिम ने अपने साल का ऐसे पला किया एक बेर नीचे गिर गिर गया पल डेमात है अब अबराहिम कहता है ये मेरा बेर है मालन कहती है ये बेर मेरा गिरा है तेरा नहीं है दोनों ने एक दूसरे के हाथ पे हाथ बेर के बारे में ऐसे पकड़ दिया सोर मच गया अब ज़्यादा लंबा ना करके मैं ये कहना चाहता हूं कि उस मालन रूप में आये परबू ने कहा के नादान सवा लाक की पावड़ी पावड़ी कहते हैं खड़ाओं जूता सवा लाक की पावड़ी एक पैसे का बेर और देख अदम सल्तान ने वह कैसे डली मेरी उसी समें मालन के रूप में प्रमेश्वर एक दम मानो रूप बना के कहने लगे नादान तो क्या राज छोड़ कर आया एक एक बेर के उपर लड़ रहा है और स्वालाक रुपे की जूती डाल दी तेरी बुधी कुन से कहां भी की हुई है एक पैसे के बेर के उपर तो लड़ाई कर रहा है और स्वालाक रुपे की जूती डाल रखी है नादान तू क्या राज त्याग का तेरे अंदर ये मैं और मेरी तो जो की जो भूस वरा हुआ है ऐसा ही तो ऐसी लडाई राज पे, ऐसी लडाई बेर पे, ऐसी लडाई शेर पे, और ऐसी लडाई कुटे करें टूक पे यानि एक ग्रास रोटी पे और सूर करें टट्टी पे लड़ाई तो बीरा लड़ाई ही है बचा ऐसे सोच के चर्णों में गिर गया कि दाता मेरे श्पगलती होगी कवीर साथ ने कहा कि तो अपदेश ले अब तो सीधा हो गया कवीर साथ ने पर्थम अपदेश यानि पान परवाना जिसे कहते हैं पे पदार्थ यानि जल के मादम से या दूद के मादम से कवीर साथ देते हैं इसको पान परवाना कहते हैं पान माने पेयप अदारत के मादिम से कुछ सक्ती प्रविश करना पान सो से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संत्रामपलजी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दीकी नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541